सब्सक्राइब कीजिए Dhyeya IAS चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, DHYEYA TV में आपका स्वागत है। मैं हूं QURBAN ALI और आप देख रहे हैं हमारा साप्ताहिक कार्यक्रम राष्ट्रीय मुद्दे, जिसमें आज हम बात करेंगे अल्पसंख्यक अधिकारों की। कौन है अल्पसंख्यक, अल्पसंख्यक की परिभाषा क्या है और इसके निर्धारण का बेंचमार्क क्या है। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने अल्पसंख्यकों के निर्धारण के संबंध में केंद्र की 26 साल पुरानी एक अधिसूचना को चुनौती देने वाली याचिका खारिज कर दी। अदालत ने स्पष्ट किया कि किसी भी समूह को अल्पसंख्यक का दर्जा देने के लिए धर्म को भारतीय संदर्भ में देखा जाना चाहिए। अभी तक भाषाई अल्पसंख्यकों की पहचान राज्यवार की जाती है और इसका निर्धारण राज्य सरकार द्वारा किया जाता है, जबकि धार्मिक अल्पसंख्यकों का निर्धारण केंद्र सरकार द्वारा किया जाता है। इसके अलावा केंद्र सरकार ने एक राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग की स्थापना भी की है। देश के हर इलाके में रह रहे सभी अल्पसंख्यकों को उनकी भाषा, लिपि तथा संस्कृति के संरक्षण का अधिकार है। साथ ही संविधान ऐसा निर्देश भी देता है कि सभी अल्पसंख्यकों को यह अधिकार है कि वो देश के किसी भी इलाके में अपनी इच्छा अनुसार कोई भी शैक्षिक संस्थान खोलने के लिए स्वतंत्र हैं और किसी भी धार्मिक, भाषाई और सामुदायिक अल्पसंख्यक द्वारा स्थापित शैक्षिक संस्थानों को राज्य द्वारा अनुदान प्रदान करने में किसी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाना चाहिए। राष्ट्रीय मुद्दे में आज बात इसी विषय पर, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं मानवाधिकारों, खासकर अल्पसंख्यकों के लिए काम करने वाले और भारत सरकार में कई विभागों के सचिव रह चुके डॉक्टर नरेश चंद्र सक्सेना और दिल्ली विश्वविद्यालय में राजनीति विज्ञान के प्रोफेसर रह चुके प्रोफेसर सुब्रता मुखर्जी। स्वागत है आप दोनों का। इससे पहले कि हम इस विषय पर बातचीत शुरू करें, आइए देख लेते हैं इस बारे में एक रिपोर्ट।
एक लोकतांत्रिक बहुलवादी राजनीति में अल्पसंख्यक अधिकार बेहद ही जरूरी है। संयुक्त राष्ट्र के मुताबिक अल्पसंख्यकों के परिभाषा की बात करें तो एक ऐसा समुदाय जिसका सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक रूप से कोई खास प्रभाव ना हो और जिसकी आबादी नगण्य हो, उसे अल्पसंख्यक कहा जा सकता है। आम बोलचाल में अल्पसंख्यक ऐसे लोगों को समझा जाता है जिनकी हिस्सेदारी किसी समूह में आधे से भी कम होती है, यानी उनकी आबादी 50% से कम होती है और साथ ही कुछ अन्य पैमाने मसलन जाति, धर्म, परंपरा और संस्कृत के अलावा वे भाषा के आधार पर बाकी आबादी से अलग होते हैं। राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग अधिनियम उन्नीस सौ बानवे की धारा दो सी के तहत यह तय किया जाता है कि किस समुदाय को अल्पसंख्यक माना जाएगा। अभी तक भारत सरकार ने छह समुदायों को अल्पसंख्यक दर्जा दिया हुआ है, जिसमें सिख, मुस्लिम, ईसाई, पारसी, बौद्ध और जैन समुदाय के लोग शामिल हैं।
इसके अलावा अनुच्छेद 350 ए और 350 बी में भी भाषाई अल्पसंख्यकों का जिक्र है। गौरतलब है कि भारत का संविधान कहीं भी अल्पसंख्यक शब्द को परिभाषित नहीं करता है। हालांकि अनुच्छेद 29 में अल्पसंख्यक शब्द का इस्तेमाल किया गया है और अलग भाषा, लिपि या संस्कृति वाले नागरिकों के किसी भी वर्ग को अल्पसंख्यक के तौर पर इंगित करता है। लेकिन इसके बावजूद ये बात पूरी तौर पर स्पष्ट नहीं है कि अल्पसंख्यक कौन है। अनुच्छेद 30 में भी अल्पसंख्यकों का जिक्र है और इसमें अल्पसंख्यक होने के दो आधार बताए गए हैं। इनमें पहला धार्मिक और दूसरा भाषाई है। भाषाई अल्पसंख्यकों की पहचान राज्यवार की जाती है और इसका निर्धारण राज्य सरकार द्वारा किया जाता है, जबकि धार्मिक अल्पसंख्यकों का निर्धारण केंद्र सरकार द्वारा किया जाता है। भारतीय संविधान में अल्पसंख्यकों के विकास के लिए शैक्षिक अधिकार और उनकी भाषा एवं संस्कृति के संरक्षण के लिए अनुच्छेद 29 और 30 के तहत कई विशेष प्रावधान किए गए हैं। साथ ही संविधान ऐसा निर्देश भी जारी करता है कि देश में ऐसी कोई भी कानून और नीतियां नहीं बनाई जाएंगी जिनसे इन अल्पसंख्यकों की संस्कृति, भाषा व लिपि का शोषण हो। आए दिन अल्पसंख्यकों की परिभाषा और उनके निर्धारण को लेकर असमंजस की स्थिति देखने को मिलती है। इसलिए जरूरत है कि अल्पसंख्यक और उनके अधिकारों को स्पष्ट किया जाए। साथ ही ये भी ध्यान रखा जाए कि भारतीय संविधान की वास्तविक भावना का उल्लंघन न हो और महज धर्म, क्षेत्र या नस्ल के आधार पर किसी को अल्पसंख्यक न माना जाए, बल्कि इन मानकों को और भी व्यापक बनाने की जरूरत है।
प्रोफेसर सुब्रता मुखर्जी, मैं आपसे इस चर्चा की शुरुआत करना चाहूँगा। आपने बरसों भारतीय संविधान पढ़ाया है, भारतीय राजनीति की भी आपको अच्छी खासी समझ है। अगर मैं आपसे ये जानना चाहूँ कि अल्पसंख्यक कौन और इसकी परिभाषा क्या, तो क्या कहेंगे आप?
देखिए, हमारे संविधान में जो हर संविधान में एक तरह का होता है, एक टेंशन बराबर बना रहता है, जो एक व्यक्ति का जो अधिकार है और उसका जो समन्वय है, उसके अधिकार, इसका तालमेल कैसे करे। तो हमारे संविधान में धर्म के बारे में कोई जिक्र है ही नहीं। और इधर जो उन्होंने जो डेफिनेशन दिया है कि वो जैसे आपका है, भाषा के ऊपर है, शिक्षा के ऊपर है और इसके संबंधित बाकी सारी चीज़ें हैं। तो अभी जो आपने सुप्रीम कोर्ट का जिक्र किया और उन्होंने कहा कि कुछ आठ राज्य में जहाँ हिंदूज़ कम संख्या में हैं और उनके बारे में जो पिटीशन हुआ था वो सुप्रीम कोर्ट में नाकार कर दिया। मुझे लगता है बात ठीक ही है, क्योंकि उस जजमेंट में उन्होंने ये भी कहा कि हमारे देश में जो धर्म का जो एक हम डेफिनेशन करते हैं उससे ये समझना चाहिए कि ये एक परिभाषा खाली राजनीतिक चिंता से नहीं हुई है, एक समाज के तरह दिशा में गया हुआ है। इसीलिए इसको आप ऐसे सेगमेंटेड करके करेंगे तो फिर उसका कोई परिभाषा नहीं निकलता है। तो मैं कहूँगा जो हमारे संविधान में जो उदारवादी दृष्टिकोण से देखे, इसका पहला तो मसला यही है कि व्यक्ति प्रधान है और उसके बाकी सारी चीज़ें आती है। और इसीलिए जैसे हाबरमास का एक सेंटेंस है, मैं कहूँगा वो हमारे ऊपर भी पूरा प्रयोग हो सकता है। संवैधानिक सिटीज़न, नागरिक, जो संज्ञा बताती है, जो कॉन्स्टिट्यूशन जो बनाती है, उसको लेके ही मुझे लगता पूरा चर्चा होना चाहिए। और उस पर सबसे पहले जो हमको समझना चाहिए कि नागरिक का जो अधिकार है हिंदुस्तान में वो हर एक के लिए एक है, उसमें भाषा, धर्म और भी कोई चीज़ आती है, वो कोई रुकावट नहीं हो सकती।
डॉक्टर एन सी सक्सेना साहब, आपने लंबे अरसे तक मानवाधिकारों के लिए काम किया है और राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग में भी आप संयुक्त सचिव और बतौर सचिव रहे हैं और उसकी कारकर्दगी से भी आप बखूबी वाकिफ़ हैं। ये जो विवाद चला और जिसको सुप्रीम कोर्ट ने अब एक तरह से खारिज कर दिया है कि धर्म को भारतीय संदर्भ में देखा जाना चाहिए और जिन आठ राज्यों में हिंदुओं को अल्पसंख्यक घोषित करने की बात थी वो नकार दी गई, तो आपकी राय में अल्पसंख्यक की परिभाषा क्या है?
देखिए, अल्पसंख्यक की कोई एक परिभाषा नहीं हो सकती। अल्पसंख्यक जो हैं वो धर्म के की वजह से हो सकते हैं, लैंग्वेज पे हो सकते हैं या कास्ट पे भी हो सकते हैं। तो इसलिए हमें देखना ये चाहिए, जिसे कहते हैं कि सब्जेक्टिविटी, एक आइडेंटिटी जो है वो हमको हमको क्या फीलिंग होती है कि हम हम लोग एक से हैं, तो वो जो वननेस की फीलिंग है एंड we versus दे की फीलिंग होती है, ये किसी भी बेसिस पर हो सकती है, religion पर, कास्ट पर, लैंग्वेज पर, रीजन पर, east UP versus west UP वगैरह वगैरह। तो इसमें कोई एक भाषा नहीं हो सकती। जहाँ तक अधिकारों का प्रश्न है, आप देखेंगे कि किसी भी सभ्य समाज में, किसी भी सभ्य देश में आ, हमें कई तरह के राइट्स दिए जा सकते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट है right to life and right to security and right to property वगैरह वगैरह, ठीक है। दूसरा है कि right to equality, right to vote. ये दोनों राइट्स जो हैं they are given to you as individuals. अब इसमें सवाल ये आता है कि अगर आप पूरे पूरी दुनिया को देखें तो आपको दो अलग अलग मॉडल नज़र आएंगे how to deal with minorities. एक मॉडल तो ये है कि इसे कहते हैं एसिमिलेटिव, कि हमने आपको इंडिविजुअल एज इंडिविजुअल रिकॉग्नाइज किया हुआ है, एज ए ग्रुप हम कोई राइट नहीं देंगे। वो फॉलो होता है थाईलैंड में, चाइना में, आ, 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 इस तरह के कंट्रीज़ में।
थाईलैंड में यहाँ तक है कि मुस्लिम्स को कहा गया है कि आप मुस्लिम नेम रख ही नहीं सकते, you must have a Thai name, similarly in China. दूसरा मॉडल है यूरोप का मॉडल है, जहाँ पर कि प्लूरलिस्टिक है। अगर आप किसी बेल्जियम में जाइए जो फ्रेंच स्पीकिंग हैं, जो फ्लेमिश स्पीकिंग है, उनके अलग अलग राइट्स रिकॉग्नाइज किए गए हैं। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आप देखेंगे तो इसमें हमने जो राइट्स दिए हुए हैं, वो जो मॉडल फॉलो किया गया है, उसे मैं कहूँगा political assimilation and cultural pluralism. यानी कि आ, हमने माइनॉरिटी, रिलीजियस MINORITIES को ये राइट नहीं दिया कि अगर आप चौदह परसेंट हैं तो चौदह परसेंट आपको असेंबली में, पार्लियामेंट में सीट्स मिलेंगी। अगर आप चौदह परसेंट हैं तो आपको IAS में और सब गवर्नमेंट सर्विस में चौदह परसेंट मिलेंगी। हालांकि लोग कह सकते हैं कि अगर हम चौदह परसेंट हैं और कहीं भी हमारी जगह पर, इन जगहों पर हम अगर दो या तीन परसेंट ही नज़र आते हैं तो कहीं ना कहीं हमारे साथ बेइंसाफ़ी हो रही है। लेकिन इस प्रश्न को आपको मालूम ही होगा हिस्टोरिकली कैसे जब कॉन्स्टिट्यूशन बना था तो सरदार पटेल ने एक अमेंडमेंट कह पास किया कराया था, जिसमें कि जो प्रोपोर्शन प्रेजेंटेशन जो मुस्लिम्स को दिया जा रहा था वो हटा दिया गया था। तो अब हालत ये है कि कल्चरल प्लूरलिज्म, यस, आपको right to right to preserve your cultural identity, right to establish minority institutions, और हमारे आर्टिकल थर्टी में सब में लिखा हुआ है और गवर्नमेंट इसमें कोई वो नहीं करेगी। लेकिन रिजर्वेशंस नहीं दिए गए हैं। हालांकि सबको मालूम है कि ओबीसी रिजर्वेशन में मुस्लिम्स को भी forty percent, fifty percent Muslims covered हैं, लेकिन वहाँ उन्हें कॉम्पीट करना पड़ता है with other caste like Jats और यादव्स एटसेट्रा एटसेट्रा। तो वहाँ उतना थोड़ा बहुत उससे फ़र्क पड़ा है। मुझे मालूम है IAS में जब ट्रेनिंग कॉलेज में था तो रिजर्वेशन से पहले मुश्किल से दो सौ में से एक मुसलमान लड़का आता था, अब हल्के हल्के में देखा दो तीन चार पाँच तक आने लगे हैं। तो ये है कि इसके बारे में कोई यूनानिमिटी नहीं है, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनल मॉडल जो है वो यही है, political assimilation and cultural pluralism. एक बात ये भी है कि हमें सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशनल मॉडल ही नहीं देखना चाहिए, क्योंकि ये सवाल जो है ये एक सोशल इशू भी है और ये एक बड़ा भारी आ, आ, इसका एक पॉलिटिकल इशू भी है। आप देखेंगे if you compare Muslim से with schedule caste, schedule caste के बारे में सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ में यूनानिमिटी है कि इनका रिजर्वेशन हम ख़त्म नहीं करेंगे, हाँ। लेकिन मुस्लिम्स के बारे में कांग्रेस पार्टी और बीजेपी में आप देखेंगे बहुत बड़ा अंतर है।
ठीक।
ये एक सवाल है।
प्रोफेसर सुब्रता मुखर्जी, अभी तक छः समुदाय हैं जिनको अल्पसंख्यक का दर्जा संविधान में मिला हुआ है, जिनमें सिख हैं, मुसलमान हैं, ईसाई, पारसी, बौद्ध और हाल ही में जैन को शामिल किया गया है। इसके अलावा अनुच्छेद 350 ए और 350 बी में भी भाषाई अल्पसंख्यकों का जिक्र है, लेकिन संविधान में कहीं भी अल्पसंख्यक शब्द को परिभाषित नहीं किया गया, जबकि अनुच्छेद 29 में अल्पसंख्यक शब्द का प्रयोग किया गया है। तो ज़रा इसके बारे में रोशनी डालेंगे कि ये एम्बिग्यूटी क्यों है?
देखिए, ये अल्पसंख्यक की जो बात है, अब हमारे स्वाधीनता संग्राम से आपको देखना होगा तो आप देखेंगे कि अंग्रेज़ लोग काफ़ी कोशिश किया था, जो डिवाइड एंड रूल जिसे बोलते हैं, ये अल्पसंख्यक कहीं भी हो और कहीं भी ज़्यादा कोई हो, समुदाय हो, इनके में एक भेद करके एक परमानेंट लाइन ड्रॉ कर दे कि सेपरेट रिप्रेजेंटेशन करे। और आपको याद होगा जो पूना पैक्ट जो हुआ था, जो गांधी और अंबेडकर के में, उसमें ये करीबन तय हो गया तो सेपरेट रिप्रेजेंटेशन हिंदू समाज में तो हो ही नहीं सकता। और उसके बाद जब हिंदुस्तान स्वाधीन हुआ, देशभाग भी हुआ था, तब एक चीज़ करीबन तय है कि हमारे जो सत्ता बनेगी, जो हमारी जो नागरिकता अधिकार होगा, उसमें कोई धर्म का नाम नहीं होगा। तो ये देखिए, हमारी जो सत्तर साल की जो पूरा जो डेवलपमेंट एंड ग्रोथ हुआ है, वो इसी दिशा में है कि नागरिक का जो सत्ता है उसको कैसे हम बरकरार कर रख के, जैसे अभी आपने बहुत अच्छी तरह बोला जो कल्चरल प्लूरलिज्म, उसको ठीक ठाक आगे चलने दे। और उसमें आपने एक यूरोप का भी जिक्र किया, और यूरोप और हमारे देश में एक थोड़ा फ़र्क ये है कि हमारे देश में जो बाहर को जो इमिग्रेंट पॉपुलेशन है उसकी संख्या उतना नहीं है जितना पश्चिमी देश में है। तो उधर दो तरह के माइनॉरिटीज़ का जिक्र नॉर्मली किया जाता है, जो इंडिजिनस पीपल, वो ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और अमेरिका, कनाडा के बारे में ज़्यादा कहा जाता है। और हमारे देश में जो पूरा जो हमारी सभ्यता है वो पाँच सात हज़ार की लंबी इतिहास है, उसमें हम लोगों ने यही देखा है कोई भी राज करे फिर भी हमारे समाज में जो एक जो सहनशीलता सिखाया जाता है, वही परंपरा हमने पूरा बनाया बना के रखा है। क्षितिमोहन सेन का एक बहुत अच्छी किताब है हिंदुइज्म, उसमें पूरा ये जिक्र ही है जो कैसे हिंदुस्तान में एक उदारवादी दृष्टिकोण से हर समुदाय, हर धर्म को एक दूसरे दृष्टिकोण से देखा जाता है कि हर एक के लिए हिंदुस्तान में जगह बनी हुई है, पर वो सामाजिक स्तर पे है, वो राजनीतिक स्तर पर नहीं हो सकता है। और मुझे लगता है ये जो विभाजन हम लोगों ने किया है वो हमारे लिए अच्छा ही है। अभी ये भी जिक्र किया गया कि जो शेड्यूल कास्ट को लिए जो रिजर्वेशन, देखिए वो तो हमारे देश में काफ़ी लंबा चलेगा, क्योंकि हमारे देश में जो कास्ट का जो प्रॉब्लम है, हिंदुओं में तो पता नहीं कितने सैकड़ों कास्ट है, पर मुसलमानों में भी 93 कास्ट है। तो इस तरह पूरा तो वो जड़ से पूरा निकाल के आगे ले जाने के लिए बहुत साल लगेगा। इसलिए पूरा जो हमारी जो संविधान का जो पूरा चर्चा है वो धार्मिक आधार से नहीं है, वो नागरिक के आधार से है।
एन सी सक्सेना साहब, संविधान के अनुच्छेद 30 में अल्पसंख्यकों का जिक्र किया गया है और इसमें अल्पसंख्यक होने के दो आधार बताए गए हैं, पहला धार्मिक और दूसरा भाषाई।
जी। लिंग्विस्टिक, हाँ।
भाषाई अल्पसंख्यकों की पहचान राज्यवार की जाती है और इसका निर्धारण राज्य सरकार द्वारा किया जाता है, जबकि धार्मिक अल्पसंख्यकों का निर्धारण केंद्र सरकार द्वारा किया जाता है। ऐसा क्यों?
देखिए, ऐसा है कि भाषा का संबंध एजुकेशन से भी है, है ना। तो अगर मान लीजिए मैं तमिलियन हूँ, दिल्ली में रह रहा हूँ, मैं चाहूँगा कि मेरा बच्चा तमिल मीडियम में पढ़े, तो हम सारे तमिलियंस जो हैं यहाँ पर मिलकर वह एक तमिल स्कूल चला सकते हैं। ऐसे ही ट्राइबल एरियाज़ में आप देखेंगे कि उनकी भाषा अलग है तो ज़रूरी है। तो इसलिए भाषा का जहाँ तक प्रश्न है, वो आइडेंटिटी की लेजिटिमेसी बहुत अधिक है। आप देखेंगे हिंदुस्तान का जो, हिंदुस्तान में हर एक इंसान की जो आइडेंटिटी है वो डाइवर्स, डाइवर्सिफाइड है। लिंग्विस्टिक भी है, रीजनल भी है, रिलीजियस भी है, मेल फीमेल भी है। लेकिन जो लिंग्विस्टिक आइडेंटिटी है उसकी बड़ी लेजिटिमेसी है। हमने स्टेट्स क्रिएट की लैंग्वेज के बेसिस पर। तो इसलिए जहाँ तक अगर मान लीजिए मैं बुंदेलखंड का रहने वाला हूँ, मैं कहता हूँ मैं बुंदेलखंड का हूँ, बुंदेलखंड को और पैसा मिलना चाहिए, सभी मानेंगे सही सही बात कह रहे हैं। अगर मैं एक महिला हूँ और महिला कहता हूँ महिलाओं को अधिकार मिलना चाहिए, उसकी भी लेजिटिमेसी है। कोई मुसलमान अगर ये कहता है कि साहब मैं मुसलमान लीडर हूँ, मुसलमानों के साथ अत्याचार हो रहा है, तो लोग कहेंगे अरे बड़े बड़ा कम्युनल आदमी है, हिंदुस्तान में सेकुलर कंट्री है, इन्हें क्या, क्या कहने की ज़रूरत कहने की, तो लेजिटिमेसी नहीं है। तो इसलिए लेजिटिमेसी ना होने की वजह से ही religion के मामले में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है कि भाई भारत सरकार तय करेगी, और उनको वहाँ पर ये भी एक फीलिंग है कि मैं चूँकि माइनॉरिटीज़ कमीशन रह चुका हूँ दो, दो बार वहाँ पर, कि ये बड़ा सेंसिटिव मामला है, इसको राज्यों को नहीं छोड़ना चाहिए। राज्यों को छोड़ेंगे तो बहुत सारी बातें हो सकती हैं। केरल में हो सकता है कि हिंदू लोग कहेंगे साहब हम माइनॉरिटी में हैं, हमें कुछ राइट मिलना चाहिए। इसलिए बजाय इसके कि हम रिलीजियस डाइवर्सिटी को स्टेट तक ले जाएं और वहाँ पर झगड़े को बढ़ाएं, इसलिए भारत सरकार ने अपने साथ इसको रखा हुआ है। और मैं समझता हूँ सही बात है कि religion के मामले में जहाँ तक उसको पॉलिटिक्स से हम दूरी रखें तो अच्छा रहेगा। और जैसे कि भारत सरकार ने या भारत कॉन्स्टिट्यूशन में लंबे आदमी के लिए कोई राइट नहीं है, ऐसे मैं समझता हूँ कि रिलीजियस मामले में जो कल्चरल राइट्स के अलावा पॉलिटिकल राइट्स की जहाँ तक बात होती है और उनको नीचे तक ले जाना, राज्य तक ले जाना, वो मैं समझता हूँ सही नहीं है।
प्रोफेसर सुब्रता मुखर्जी साहब, अभी हाल में संसद ने एक नागरिकता कानून पारित किया है। इसके बाद से पूरे देश में एक बहस छिड़ गई है, काफ़ी बड़ी पैमाने पर इसका विरोध भी हो रहा है और ये कि साहब धर्म के आधार पर नागरिकता दी जाएगी, ऐसा भी लोग कह रहे हैं। इसे आप किस रूप में देखते हैं?
देखिए, जो तर्क वितर्क शुरू हुआ है उसका कारण यही है कि देश भाग के बाद जो पूरा धर्म से जो दो देश बना, उसमें ये हुआ कि अल्पसंख्यक जो लोग हैं वो तीनों देश में पूरा बांटा गया और उसके काफ़ी लोग वो छोड़ के एक दूसरे तरफ काफ़ी आ गए, फिर भी खूब बचे हुए हैं। अब हमारा सरकार का ये कहना है कि उधर जो अल्पसंख्यक है, माइनॉरिटीज़, एक कैटेगरी उन्होंने बताया, हिंदू, सिख्स, जैन्स, क्रिश्चियंस, और उसे मुसलमानों को उन्होंने छोड़ दिया, बोहरास को छोड़ दिया, उन्होंने अहमदियास को छोड़ दिया। और इस तरफ आप अफगानिस्तान में जहाँ हिंदू सरदार बहुत कम है, करीबन एक हज़ार है, और आप पाकिस्तान में भी देखेंगे तो जो संख्या है बहुत ही कम है, पाँच मिलियन लगा के आप चलिए। पर जो समस्या सबसे ज़्यादा है वो बांग्लादेश में है। बांग्लादेश में करीबन अभी भी आप देखेंगे एक करोड़ साठ लाख हिंदूज बसे हुए हैं। और अब जो समस्या एक आई है, पूरा देश में ही विरोध हो रहा है। एक तो हमारा जो एक पूरा सत्तर साल का जो परिचय है, जो हम भारतीय हैं, उसमें और कोई चीज़ आती नहीं है। और उसका एक बहुत बड़ा कारण है ये देखिए, कोई भी हिंदुस्तान ऐसा नहीं है जिसके पास एक ही आइडेंटिटी हो। हमारे हर एक के पास मल्टीपल आइडेंटिटी है। मैं बंगाली हूँ, मैं दिल्ली में रहता हूँ, मेरा एक धर्म और कुछ है। इस तरह का बगैर बांटेंगे तो करीबन हर हिंदुस्तानी का चार पांच आइडेंटिटी आ जाती है। तो उसमें आप एक आइडेंटिटी को उससे आप निकाल दो तो हमारी जो सभ्यता है उसको शोभा नहीं देती। अब आइए कुछ प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स में, और आप देखेंगे सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है वो बांग्लादेश के साथ है। देखिए, सरकार का जो पूरा जो रिलेशनशिप है हमारे नेबरहुड में बांग्लादेश के साथ वो अच्छा बना हुआ है, पर उधर भी अब शंका देखा जा रहा है। अभी उनका जो विदेश मंत्री को आना था उन्होंने नहीं मना कर दिया आने के लिए। और सबसे बड़ी समस्या है बंगाल और आसाम में। आसाम में तो देखिए सिंपल है, बंगाली खेदा है, वो मुसलमान हिंदू नहीं जानते, वो बंगाली नहीं चाहते। इसलिए आप आसाम में अभी भी अब जाएंगे बड़ा अचंभा लगेगा, जो ऊपर ब्रह्मपुत्र वैली में असमीज नजर आएंगे और बराक वैली में आपको खाली बंगाली नजर आएंगे। तो इनमें कोई खास मिक्सिंग का नज़र नहीं आता, ये किसी को भी नहीं चाहते, इसीलिए तो इतने अड़े हुए हैं और ये नहीं चाहते कि उधर बांग्लादेश से लोग आके बैठे। इसका ऐतिहासिक कारण भी बहुत सारे हैं और नॉर्थ ईस्ट के बाकी जो भी छोटे-छोटे राज्य हैं वो भी नहीं चाहते कि बंगाली आए। अब आप बंगाल के तरफ देखिए, बंगाल के तरफ आप देखेंगे तो बंगाल का जो जनसंख्या है वो इंडिया से तीन गुना ज़्यादा है।
बहुत थिकली पॉपुलेटेड, जगह बहुत छोटा है। अब जो सवाल हर एक के दिमाग में आ रहा है, जो आप एक करोड़ साठ लाख लोग हिंदुस्तान में आ जाएं तो ये तो पश्चिम बंगाल में ही बैठेंगे ना, उनको तो हिंदी नहीं आती, उनको और कुछ नहीं आता, उनको तो खाली बंगाली आती है। और इसके साथ और एक भी समस्या है, इतने साल हम लोगों ने बोल के रखा है जो भाई कुछ भी हो आप ज़मीन पकड़ के रह जाओ, यही बोला जाता था। बांग्लादेश में जाएंगे तो ये पूरा है। और देखिए बांग्लादेश में तो ये भी है कि हिंदुओं को बहुत अच्छा अच्छा पोजीशन में आप देखेंगे। सबसे बड़ा जो ट्रांसपोर्ट ऑपरेटर है वो एक घोष फैमिली है, उनके पास 700 बसेस हैं, वो सारे चलाते हैं। इस तरह का आपको काफ़ी नज़र आ जाएगा। और एक तो देखिए हमारी कल्चरल आइडेंटिटी यूनिटी तो है ही, वो भाषा आंदोलन से शुरू हुआ है, अभी तक वो चल रहा है। तो इस परंपरा को आप पूरा और एक ढांचा में ढा-, ढालना चाहते हैं तो खाली हिंदुस्तान का नहीं, पूरा दक्षिण एशिया का ही जो चरित्र है वो बदल जाएगा। इसके साथ और भी सवाल आती है, जैसे काफ़ी जो हिंदुस्तानी हैं, हिंदूज हैं, मुसलमान हैं, उनको श्रीलंका में बड़ी परेशानी है, तो आपने श्रीलंका को क्यों छोड़ दिया? तो इसलिए ये मैं कहूँगा जो पूरा पॉलिसी है ये ठीक तरह सोच विचार के नहीं किया गया है और इसीलिए इसके ऊपर तर्क वितर्क हो रहा है। और मुझे लगता है कम से कम आप ये पॉलिसी को, आ, रद्द ना करना चाहते हैं, कम से कम एक मॉरेटोरियम कर दीजिए कि 10 साल को ले, 10 साल 15 साल इसको लेके हम कुछ नहीं छेड़ेंगे।
ठीक है। एन सी सक्सेना साहब, आप क्या कहेंगे जो नया संशोधित नागरिकता कानून है और जिसको लेकर के धार्मिक अल्पसंख्यकों के अधिकारों पर भी बहस शुरू हो गई है, आप किस तरह से देखते हैं?
देखिए, ये तो एकदम पॉलिटिकल इशू है, इन द सेंस कि हमारी जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनका अल्पसंख्यकों के बारे में अलग-अलग विचार हैं। कांग्रेस पार्टी की पॉलिसी थी अपीजमेंट की, शाह बानो जजमेंट आप जैसे राजीव गांधी ने चेंज किया वगैरह वगैरह, मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा। बीजेपी की पॉलिसी ये है कि हम जितना ही मुसलमानों को हैरेस करेंगे उतने ही अधिक हमको हिंदुओं को वोट मिलेंगे। तो वोट बैंक पॉलिटिक्स उनकी ये है कि अगर उन्हें चाहते हैं कि हिंदू लोग ये भूल जाएं कि वो अनएम्प्लॉयड हैं, या किसान भूल जाएं कि उनकी बहुत समस्याएं हैं, उन्हें लगे कि भाई हाँ मुसलमानों को मारा जा रहा है तो हम बहुत खुश हैं, इसी बात पर हमको वोट मिल जाएंगे। इस बात को ध्यान में रखते ही लॉ बनाया गया है। जैसा कि आपने भी कहा कि इस लॉ में ये तो बहुत ही infirm, legal point of view से बहुत इन्फर्म है, क्योंकि इसमें जो रीजनल क्लासिफिकेशन किया गया है, क्यों आपने तमिल, तमिलियंस को छोड़ दिया, श्रीलंका से जो आते हैं उनको कैसे छोड़ सकते हैं आप? तो कंट्रीज़ का जो चॉइस है उसमें भी एक रीजनेबल क्लासिफिकेशन ही नज़र आता है, और जो आपने कम्युनिटीज़ चूज़ की वो भी नहीं। तो मेरा ख्याल है सुप्रीम कोर्ट को ज़रूर एक इलीगल घोषित करेगा। नहीं भी करता है तो गवर्नमेंट का जो मेन मकसद था इसको पास करने का वो ये था कि जो बांग्लादेश से लोग आए हैं, जिसमें 19 लाख में से 12 लाख हिंदू बताए जाते हैं, उनको हम बसा दें, उनको हम नागरिकता दे दें ताकि वो सारे सारे बीजेपी के वोट बैंक बन जाएंगे और मुसलमानों को ना दें, मुसलमानों को हैरेस करें और या उनको फोर्स करें जाने के लिए। एक बात ये भी कहना कहना चाहूँगा कि ज़रूर है कि 80 के दशक में, 90 के दशक में बांग्लादेशी बहुत सारे आए हैं, दिल्ली तक में हैं, रिक्शा चलाते हैं यहाँ पर, आ, लेकिन उसके चूँकि पिछले 20-30 वर्षों में बांग्लादेश में अच्छी प्रगति हुई है, आज हालत ये है कि बहुत सारे बांग्लादेशी जो यहाँ पर हैं वो वापस जाना चाहते हैं और जो वहाँ पुलिस खड़ी हुई है वो कहती है पाँच हज़ार रुपये दो तो हम आपको वापस जाने देंगे, तो उल्टा उल्टा हो गया है। तो मुझे लगता है कि फ्यूचर की प्रॉब्लम नहीं है, ये नहीं है कि बांग्लादेश से, पाकिस्तान से, अफगानिस्तान से लोग आने वाले हैं, ऐसी बात नहीं है। सिर्फ सवाल इस बात का है कि इन 19 लाख लोगों का क्या किया जाए, इसको ध्यान में रखते ही ये लॉ बनाया गया है बीजेपी ने purely political point of view से। और दूसरी बात यह है कि अगर हम चाहते हैं हम घुसपैठियों के खिलाफ एक्शन लें तो भाई जो क्राइम कर रहा है, जो ऑफेंस कर रहा है, उसको पकड़िए आप। क्या ज़रूरत है कि एक सौ बीस करोड़ लोगों से कहा जा रहा है कि आप बताइए आपके बाप कहाँ रहे, पैदा हुए थे और आपकी माँ कहाँ पैदा हुई थी। तो ये बाकी लोगों को हैरेस करना, एक डाउटफुल सिटीजन्स की लिस्ट बनाना जो कि लिखा हुआ है हमारे टू थाउजेंड थ्री के रूल्स में, उससे ये नज़र आता है कि गवर्नमेंट चाहती है कि हम एक लिस्ट बना लें ऐसे लोगों की जिनको जब चाहे हैरेस कर सकें। कि आपने लिस्ट बना ली, उसके बाद कहीं से आप दिखाइए आपके पेरेंट्स कहाँ पैदा हुए थे, आपकी मदर टंग क्या है। तो इस तरह से वो समझते ये हैं कि अगर मुसलमानों को तंग करेंगे तो हम हिंदू को वोट मिलेंगे। ये बात ज़रूर है कि पिछले 15-20 दिनों में जो भारतवर्ष में एजिटेशन हुए हैं उससे लगता है बीजेपी को कुछ लगा होगा कि उनकी जो थिंकिंग थी कि मुसलमानों को पीटने से हिंदू खुश होंगे, वो बात सही नहीं है। एक, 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 एक इंडिया में एक आइडिया ऑफ इंडिया के तरफ या सेक्युलरिज्म की तरफ एक बड़ा भारी एक सपोर्ट है, जिससे कि ज़रूर मुझे लगता है बीजेपी बहुत चिंतित होगी और शायद वो इस बात को एनआरसी वगैरह को कम से कम एनपीआर एनआरसी के बारे में दोबारा थिंकिंग करें।
प्रोफेसर सुब्रत मुखर्जी, आप क्या कहेंगे कि ये जो तीन चीज़ों को एक साथ जोड़ दिया गया है, पहले नागरिकता संशोधन कानून सीएए, फिर एनआरसी, फिर अब कहा जा रहा है कि नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर, और इन तीनों का ही कभी सरकार कहती है कि कोई संबंध नहीं है, कभी कहती है संबंध है।
एनपीआर।
आखिर इस है क्या सारा ये माजरा?
क्लैरिफिकेशन कुछ नहीं है। मुझे लगता है इन्होंने काफ़ी पूरा सोच समझ के ये पूरा तीनों बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें हैं उनको आगे बढ़ाया। और देखिए ऐसे जैसे अभी हम देखते हैं इसका कोई ख़ास ज़रूरत भी नहीं था, क्योंकि जैसे अभी आपने बताया जो एक विभाजन मुसलमानों और हिंदुओं में करने की जो है उसमें एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। जो आप समझते हैं कि बांग्लादेश से ज़्यादा लोग आए हैं, बांग्लादेश ने तो कह दिया आप प्रूफ दिखाओ तो हम उनको ले लेंगे। अब सवाल आता है प्रूफ क्या दिखाएं?
तो दोनों तरफ गड़बड़ है। बांग्लादेश भी ये करीबन तय है कि वो लोगों को लेने के लिए तैयार नहीं होगा जब तक डॉक्यूमेंट्स नहीं है। और इसका बहुत बड़ा कारण है हिंदुस्तान में जो जो डॉक्यूमेंट्स जो होते हैं वो बहुत लोगों के पास नहीं होता है। जैसे मैं ही अस्पताल में नहीं पैदा हुआ, मैं घर में पैदा हुआ, धाई माँ ने मुझे किया, तो मेरे पास तो कोई बर्थ सर्टिफिकेट है ही नहीं। हाँ, तो आप कैसे प्रूव करेंगे? और एक चीज़ देखिए, दूसरा हमें मान लेना चाहिए, ये आसाम में भी जो 19 लाख लोगों को बारे में जो चर्चा है, इसमें काफ़ी लोग बोलते हैं इसमें बहुत बड़ा घूस चला है, पैसा दे के लोगों ने पर्चा बनाया। तो मुझे लगता है उसको लेके भी एक अलग इंक्वायरी होना चाहिए। जब सरकार ने ही बोल दिया जो आसाम में जो हुआ है वो हम करीबन रिजेक्ट करते हैं, तो आप एक आसाम में जो किया उसके ऊपर भी पूरा संशय सरकार को भी है, विरोध पक्ष के भी है, और उसमें अभी कोई रेजोल्यूशन नहीं हुआ है। इस तरह इसको आगे बढ़ाने का कोई मतलब नहीं होता था। दूसरा तरफ इलेक्टोरल बैटल का जो बात हो रही है, देखिए हिंदू जो संप्रदाय है हिंदुस्तान में, वो मैं कहूँगा मुसलमानों में भी जो है आप देखेंगे जो एक प्लूरलिज्म बरकरार हो गया। एक जो बंगाली मुसलमान है, एक बंगाली जो हिंदू है, वो दोनों तो रविंद्रनाथ को मानते हैं, दोनों को एक ही चीज़ करते हैं। आप एक शादी भी देख लेंगे, बंगाली बंगाली हिंदू या मुसलमान, आपको लगेगा करीबन एक ही चीज़ हो रहा है। तो ये जो हमारी जो एक संस्कार है, ये जो प्लूरलिज्म है, ये हमारा जड़ पकड़ लिया। और देखिए कबीर का नाम हम सब लेते हैं, जो मध्यकालीन भारत था तब का भी हम जिक्र करते हैं। रविंद्रनाथ क्या क्या नाम लेते हैं, वो लेते हैं अशोका और फिर लेते हैं अकबर। तो इस जो चिंता का जो जिससे हिंदुस्तान बना है, यूनिटी इन डाइवर्सिटी, उसको कोई भी संस्था, कोई भी क्षमता तोड़ना चाहे तो मुझे नहीं लगता कि वो कामयाब हो सकता है।
ठीक। सक्सेना साहब, आप चूँकि राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग से भी जुड़े रहे हैं, आ, पिछले 40 वर्षों में हमने देखा है कि अल्पसंख्यकों, ख़ास करके मुसलमानों को लेकर के तीन चार रिपोर्टें आई।
जी।
पहली गोपाल सिंह पैनल, फिर उसके बाद प्रधानमंत्री का पंद्रह सूत्री कार्यक्रम शुरू किया गया, फिर यूपीए के समय में जस्टिस राजेंद्र सच्चर की अध्यक्षता में कमेटी बनाई गई, जस्टिस रंगनाथ मिश्रा की अध्यक्षता में कमीशन बनाया गया कि वो सुझाए कि क्या किया जा सकता है अल्पसंख्यकों की और ख़ास करके मुसलमानों की हालत सुधारने में, क्योंकि मेजर चंक उन्हीं का है। और फिर हमने देखा कि एक अलग मंत्रालय भी बनाया गया, अल्पसंख्यक विभाग मंत्रालय। और फिर प्रोफेसर अमिताभ कुंडू की एक रिपोर्ट आई कि साहब इस सब के बावजूद भी हालात कुछ बदले नहीं हैं।
जी।
तो ये जो एक्सरसाइज हो रही है ये पॉलिटिकल रीज़न से महज एक आई वॉश है या इसका कुछ मतलब भी है?
मेरे ख्याल से तो ये आई वॉश है, इसलिए क्योंकि जितनी भी रिपोर्ट्स निकली हैं इनसे ना तो कोई लाभ हुआ है माइनॉरिटीज़ को, ना ही कोई बहुत ही सब्सटैंटिव चेंज हुआ है। आप देखिए, मैंने सारी रिपोर्ट्स पढ़ी हैं, हालत ये है कि इस समय अगर आप देखें कि जो गवर्नमेंट जॉब्स में मुसलमानों का रेशियो है वो क्लास वन जॉब में करीब एक डेढ़ परसेंट है और क्लास टू में थोड़ा तीन परसेंट है, फिर क्लास थ्री और फोर में करीब सिक्स सेवन परसेंट है, है ना। अच्छा, लेकिन साथ साथ ही सिक्स परसेंट है क्लास थ्री और फोर में।
सिक्स परसेंट।
लोग ये भी कहते हैं कि देखिए जहाँ पर जहाँ पर डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, जैसे क्लास वन जॉब्स में जहाँ पर एग्जामिनेशन होता है, UPSC की अच्छी क्रेडिबिलिटी है, वहाँ तो आपका रेशियो बहुत कम है। इसका मतलब ये कि आप खुद ही नहीं पढ़ रहे हैं। और आपको ख्याल होगा कि हमारे अकबर इलाहाबादी साहब ने जो कहा था, कहा मजनू से लैला की माने कि बेटा तू कर ले अगर एम ए पास तो चट चटपट भी याद हूँ लैला को तुझसे, क्योंकि ज़माने में जो मुस्लिम जो नवाब थे वो उनके बेटे पतंगें उड़ा रहे हैं, बटेरे लड़ा रहे हैं, पढ़ने में उतना रुचि नहीं थी। तो एक ये भी बात है कि मुस्लिम्स का जो शेयर है एजुकेशन में वो उतना अच्छा नहीं है। एक हमारे शेरवानी साहब ने स्टडी की थी, अहमद शेरवानी साहब ने रामपुर की, उसमें नज़र ये आया कि रामपुर में बहत्तर, शहर में बहत्तर परसेंट मुस्लिम्स हैं, लेकिन रज़ा इंटर कॉलेज का जब रिज़ल्ट देखा गया तो मालूम पड़ा कि जो इंटरमीडिएट में बैठते हैं उसमें मुस्लिम शेयर 27 परसेंट था, लेकिन जो जिनकी फर्स्ट डिवीज़न आई उसमें शेयर सिर्फ चार परसेंट था। तो अगर आप बहत्तर परसेंट आपकी पॉपुलेशन है, रामपुर जो कि हमसे नवाबी ज़िला रहा है, जहाँ पर कोई ऐसा नहीं कह सकते कि आपके खिलाफ डिस्क्रिमिनेशन रहा हो, वहाँ पर आपकी हालत ये है कि चार परसेंट ही आपका शेयर है फर्स्ट डिवीज़न में, तो मुसलमानों की तरफ से भी काफ़ी बड़ी एक कमी है इसमें। और दूसरी बात यह है कि हमारे जो ये सब रिपोर्ट्स हैं, इस रिपोर्ट्स को जो कोशिश रही है हमेशा समाज की ये रही है कि भाई हमें भी किसी तरह से शेड्यूल्ड कास्ट शेड्यूल्ड ट्राइब का स्टेटस मिल जाए, कोई एक फॉर्मल रिजर्वेशन मिल जाए हमको, क्योंकि हमारे चौदह परसेंट है, वो कोई गवर्नमेंट दे नहीं पाएगी। उसका कारण ये है, जैसे मैंने पहले भी कहा कि इतना ही जो हमारी सोशल डिवीज़न है कि हिंदू और मुस्लिम के बीच में, तो हिंदू समझते हैं कि मुसलमानों को कांग्रेस रिजीम ने एक एकदम दामाद की तरह ट्रीट किया। हालांकि ये बात सही है कि जितने भी राइट्स हुए हैं और राइट्स देखें अगर आप, जब मेरठ राइट हो, भागलपुर हो, और भी जितने राइट्स हुई, इन सब में पुलिस का रवैया मुसलमानों के खिलाफ बहुत ही ज़्यादा ख़राब रहा है, उन्होंने खुद उनको मारा है। तो कांग्रेस रिजीम में भी मुसलमानों की वही हालत थी जो कि अब है, तो इसलिए कोई ख़ास फ़र्क नहीं है। लेकिन इसमें देखना चाहिए, I think Muslim leaders leaders को सोचना चाहिए कि क्या हम कर सकते हैं जिससे कि हमारी जो हालत सुधरे। मैं एक छोटी सी एग्जांपल मैंने किताब में भी अपने लिखी है कि देखिए, हिंदू पेरेंट्स बड़े खुश होते हैं जब उनका बच्चा कॉन्वेंट स्कूल में जाता है। क्यों नहीं हम मुस्लिम मुस्लिम डिस्ट्रिक्ट्स में, चाहे रामपुर हो, मुरादाबाद हो, एक ऐसा मदरसा खोलें जो इंग्लिश मीडियम हो, जहाँ पे हिंदू लोग चाहें कि मेरा मेरा बेटा बेटा मदरसे में जाए। तो जो मेन इशू है वो प्रेजुडिस का है। उसी बायस को लेकर इस गवर्नमेंट ने, प्रेजेंट गवर्नमेंट ने बायस को एकदम हेट्रेड में बदल दिया है, उसका वो पॉलिटिकल एडवांटेज उठा रहे हैं। जब तक उस बायस को कम नहीं करेंगे तब तक प्रॉब्लम्स बनी रहेंगी।
आप क्या कहेंगे प्रोफेसर साहब कि ये जो 40 साल में अल्पसंख्यकों को बेहतर करने के उपाय सुझाए गए और किए गए, उससे कुछ फ़ायदा हुआ?
देखिए, एक तो जो पूरा जो प्रोजेक्ट है उसमें एक चीज़ का हमने ध्यान नहीं दिया कि मुसलमानों में एक बहुत बड़ा वर्ग बहुत अच्छे हाथ के काम करते हैं, आर्टिजन क्लास।
कारीगर।
और अभी भी जो मारवाड़ी शादी होती है, जो पाकिस्तान में भी इधर भी है, वो कलकत्ता जाते हैं सारे सामान खरीदने, और कारण यही है। तो एक तो जो सोशियोलॉजिकल एनालिसिस का आप करेंगे उसमें ये सारे चीज़ें आपको लाना चाहिए। जैसे आसाम के जो मुसलमान हैं उनके कैटेगरी अलग है, उनमें आपको मल्टी मिलियनर से मिलेंगे। और उसके साथ ये भी देखेंगे जो उधर जो खेती है वो मुसलमानों का then है। आप इतिहास देखेंगे तो बहुत सारे चीज़ें हम कह सकते हैं। अब ये जो स्थिति क्यों हुआ है, ये स्थिति का कारण देखिए, ऐतिहासिक दृष्टिकोण से कांग्रेस ने बहुत गलतियां की। एक सबसे पहला गलती जो मैं कहूँगा नेहरू जमाने में किया गया कि कम्युनलिज्म का दो रंग दिया गया कि एक तो चलो तो टॉलरेट करो, दूसरे को मत करो, वो मुझे नहीं लगता उनको करना चाहिए था। और उसके बाद जैसे अभी सच्चर कमेटी की जो बात आई है उसमें देखिए धार्मिक भित्ति से आप कुछ भी करेंगे हिंदुस्तान में, उसमें आपको कुछ ना कुछ चिंता करने की बहुत ज़रूरत है। मैं आपको एक छोटा एग्जांपल देता हूँ, आइडेंटिटी पॉलिटिक्स। जो मनमोहन सिंह ने एक चीज़ कहा था, जो नेशनल रिसोर्सेज जो है उसका सबसे पहला क्लेमेंट मुसलमान है। वो क्यों नहीं कहा जो सबसे जो क्लेमेंट है वो सबसे जो गरीब है उनका है, अंत्योदय है, जो गांधी जी का पूरा प्रयास था। तो मुझे लगता है दोनों तरफ कांग्रेस और बीजेपी दोनों ने बहुत ज़्यादा राजनीति किया जो दोनों को नहीं करना चाहिए था। नई सोच हमें लाना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा और उसके अनुसार हमको आगे बढ़ना पड़ेगा। अभी जैसे आपने कहा जो मदरसा, बंगाल में कुछ मदरसाज हैं जहाँ हिंदू मेजॉरिटी भी है, पर देखिए एक जो हम चाहते हैं ना, जो हर अपना बेटा पब्लिक स्कूल में पढ़े, अंग्रेजी मीडियम स्कूल में पढ़े, उसका एक बहुत बड़ा कारण है वो एक 300 साल का इतिहास है।
उसमें अंग्रेज़ लोगों ने इनकी जो रिलीजियस साइड है, वो जो कैथोलिक साइड में भी है, सेंट जेवियर्स जैसा है, इनका एक परंपरा बना हुआ है। उसके अनुसार बनाने में बहुत टाइम लगेगा। उसमें मैं कहूँगा सरकार का सबसे बड़ा रोल ये होना चाहिए कि आप शिक्षा का जो बजटरी सेक्टर है उसको आप बढ़ाइए और क्वालिटी एजुकेशन आप हर एक हिंदुस्तान को एक बहुत कम पैसे में दीजिए। उसी में जो चमत्कार होगा मुझे लगता है और किसी और चीज़ में नहीं हो सकता।
ठीक। अब बहुत संक्षेप में हम बिल्कुल इस चर्चा के अंतिम चरण में एनसी सक्सेना साहब, आपने जिक्र किया कि जब मंडल कमीशन लागू हुआ ओबीसी में तो बड़ी तादाद में मुसलमानों को भी उस के दायरे में लाया गया, लेकिन एक और चर्चा सुप्रीम कोर्ट में चल रही है, मुकदमा चल रहा है कि जो दलित क्रिश्चियन है या दलित मुस्लिम्स हैं उनको वो अधिकार नहीं है जो बाकी अनुसूचित जाति के लोगों को हैं, जबकि वही अधिकार दलित सिख को है, दलित बौद्ध को है और दलित हिंदू को तो है ही। ये ऐसा क्यों?
देखिए, अगर आप इतिहास देखें तो, तो आपको मालूम होगा कि अंबेडकर जी की डेथ के बाद उस समय तक जो बुद्ध लोग थे उनको रिजर्वेशन नहीं था, शेड्यूल कास्ट में उनका नाम नहीं था। तो जो महाराष्ट्र के महार लोग थे वो तो हो गए थे, बुद्धिस्ट हो गए थे, लेकिन वो सरकारी कागज़ों में अपने को हिंदू दिखाते थे ताकि उनको रिजर्वेशन का फ़ायदा मिले। उसके बाद फिर कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज किया गया और बुद्धिस्ट को भी जोड़ा गया। मेरा अपना मानना ये है कि ये जो शेड्यूल कास्ट मुस्लिम्स हैं या शेड्यूल कास्ट क्रिश्चियंस हैं, जो कि हो सकता है मेहतर हों या इस तरह के लोग हों जिन्हें लैटिन क्रिश्चियंस भी बोलते हैं, उनको पूरा राइट होना चाहिए। लेकिन गवर्नमेंट ये दे नहीं पाएगी। क्यों इसलिए नहीं दे पाएगी कि पहली बात तो शेड्यूल कास्ट लोग ही बहुत इसको ऑब्जेक्ट करेंगे कि हमारी इस लिस्ट में क्यों नाम बढ़ाए जा रहे हैं। दूसरी बात जो ख़ास तौर से बीजेपी सरकार जो है वो कभी नहीं करेगी कि उनको लगेगा कि एक ये जो शेड्यूल कास्ट सिर्फ हिंदू हो सकते हैं, इससे शेड्यूल कास्ट हिंदुओं को के को एक थ्रेट है कि अगर आपने religion चेंज किया तो आपको सारे रिजर्वेशन ख़त्म हो जाएंगे। तो अगर हमने उनको बता दिया कि आप मुस्लिम क्रिश्चियन होने के बाद भी राइट, राइट रहेगा, तो कहें कि हम क्यों हिंदू रहें, हम तो क्रिश्चियन हो जाएंगे, हम तो मुसलमान हो जाएंगे, क्यों हम, हम जो है इन हिंदुओं के कास्ट हिंदू के पीछे भागें और, और इनसे इतना ऑपरेसिव बिहेवियर हो। तो इसलिए एक इनफॉर्मल एक अंडरस्टैंडिंग है कि भाई अगर आपको चाहिए कि मास कन्वर्जन ना हो, उसको रोकने के लिए ये किया गया है, जो कि गलत है, एथिकली गलत है, एथिकली गलत है।
लेकिन धार्मिक आधार पे गलत है। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर एन सी सक्सेना साहब, प्रोफेसर सुब्रता मुखर्जी इस चर्चा में भाग लेने के लिए। तो अल्पसंख्यकों की परिभाषा, उनके अधिकार क्या हैं, इस पर हमने बात करने की कोशिश की है। उम्मीद है आपको कुछ सवालों का जवाब मिला होगा। मेरे साथ इस चर्चा में इतना ही, इजाज़त दीजिए, नमस्कार।